दोस्तों, आज हम Nokia के दो ऐसे upi फ़ोन के बारे में बात करेंगे जो कि बिल्कुल बजट में आते हैं। तो मैं यहाँ बात कर रहा हूँ Nokia 105 और Nokia 105 Classic के बारे में। आज इन दोनों फ़ोन को हम कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए कौन सा बेहतर है। जहां Nokia 105 2023 वाला मॉडल आपको ब्लैक, रेड और सियान कलर में मिलेगा, वहीं Nokia 105 Classic आपको सिर्फ ब्लैक और ब्लू कलर में मिलेगा। दोनों फ़ोन में आप स्टैंडर्ड साइज का 2G सिम लगा सकते हैं और ये दोनों फ़ोन सिंगल और डुअल सिम दोनों वेरिएंट में आता है। इन दोनों ही फोन्स में मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। दोनों फ़ोन के बॉक्स में आपको फ़ोन, चार्जर, बैटरी और क्विक गाइड मिल जाएगा। Nokia 105 2023 वाले मॉडल में आपको एक हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी और Nokia 105 Classic में आपको 800 mAh की बैटरी मिलेगी। 200 mAh ज़्यादा होने के कारण Nokia 105 का स्टैंड बाई टाइम चार दिन ज़्यादा है। फिजिकल लुक की बात करें तो दोनों के टॉप में आपको एलईडी फ्लैश लाइट मिल जाएगा। राइट साइड में और लेफ्ट साइड में कोई भी बटन्स नहीं है और बॉटम में 3.5 mm जैक और माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा। Nokia 105 में आपको थोड़ी सी बड़ी स्क्रीन मिलती है 1.8 इंचेस की और Nokia 105 Classic में आपको 1.77 इंचेस का डिस्प्ले मिलेगा। बेसिक फोन फंक्शंस की बात करें तो ये दोनों के टॉप बटन को दबा के रखने से दोनों का टॉर्च लाइट ऑन हो जाएगा। इन दोनों में ही आपको इंग्लिश के अलावा अदर बारह इंडियन लैंग्वेजेस मिलेंगे। फाइव प्रोफाइल सेटअप मिल जाएगा। इसमें रिंगटोन के साथ आपको वाइब्रेशन भी मिलेगा। दोनों फोन्स में तीन डिफॉल्ट वॉलपेपर्स मिलेंगे। इसके अलावा आप कोई भी वॉलपेपर नहीं सेट कर सकते इन दोनों फोन में। इन दोनों का ही लेआउट बिल्कुल सिमिलर है। किसी में भी आपको फॉन्ट साइज इंक्रीज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। कॉन्टैक्ट्स की तरफ आए तो दोनों फोन में आप 2000 कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं। फेवरेट में जाके आप दो से नौ की तक स्पीड डायल सेट कर सकते हैं। अब क्योंकि दोनों फ़ोन 2G है तो दोनों ही जियो सिम सपोर्ट नहीं करेंगे। कॉल इमेज सेट करने का ऑप्शन किसी में भी नहीं मिलेगा। इन दोनों फोन्स में सिंगल स्पीकर है, इसकी कॉल क्वालिटी भी अच्छी है। दोनों में आपको लाउड स्पीकर भी मिल जाएगा, लेकिन कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन किसी में भी नहीं है। मीडिया की तरफ आए तो आपको इसमें wireless FM मिलेगा। एफएम में आप 40 चैनल तक सेव कर सकते हैं, लेकिन इसमें एफएम रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा। Upi Payments के लिए आपको Gupshup Pay ऐप मिल जाएगा। इसे आपको वन टाइम सेटअप करना पड़ेगा पेमेंट करने से पहले। सेटअप कैसे करना है इसका एक सेपरेट वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इन दोनों फोन्स में क्योंकि कैमरा नहीं है तो आप qr code scan करके पेमेंट नहीं कर पाएंगे। अगर इसमें कैमरा होता तो आपको वो वाला फीचर भी इसमें मिल जाता। इन दोनों फ़ोन्स के games भी कॉमन हैं। इनमें आपको Snake, Tetris, Racing Attack, Doodle Jump और Crossy Road जैसे पांच games मिल जाएंगे। Snake के अलावा बाकी games के लिमिटेड ट्रायल्स आप फ्री में खेल पाएंगे, बाद में इन्हें परचेज करना पड़ेगा। अब ये दोनों फ़ोन में 4G, Bluetooth, camera, media player और कॉल रिकॉर्डिंग मिसिंग है। लेकिन अगर आपको सिर्फ upi payment करने के लिए एक सस्ता फ़ोन चाहिए तो ये दोनों फ़ोन आप कंसिडर कर सकते हैं। Nokia 105 2023 के सिंगल सिम वाले फ़ोन की कीमत है बारह सौ निन्यानवे रुपये और डुअल सिम वाले की कीमत है चौदह सौ उनचास रुपये।
वहीं Nokia 105 Classic चार वेरिएंट्स में आता है, जो कि नौ सौ निन्यानवे से स्टार्ट होकर बारह सौ निन्यानवे तक जाता है। अगर दोनों फ़ोन के सिंगल सिम विथ चार्जर वाले वेरिएंट की बात करें तो Nokia 105 आपको दो सौ रुपये महंगा मिलेगा। अब इस दो सौ रुपये में आपको बड़ी डिस्प्ले, फ्रेश डिज़ाइन और 200 सौ बैटरी ज़्यादा मिलेगी। वैसे Nokia में फ़िलहाल सात upi phones आते हैं। अगर आपको उनके बीच में कंपैरिजन देखना है तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही टेक वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।